तीन दिन के बाद फिर से पलटने वाला है मोशम तेज रबतार्ग और हवाओं के साथ हो सकती है बारिस नमस्कार आपका स्वागत है हिमाले की तरफ सले गए मानसुन ने एक बार फिर राजस्तान की तरफ बढ़ने के संकेत मिले हैं जिसके सलते मोसम फिर से पलटा मारने वाला है मोसम विबाग आईमडी के अनुसार परदेश में 25 से 27 तारिक तक बारिस के आसार बन रहे हैं जिहां आपको बता देगी परदेश में एक बार फिर से मोसम खुस नमा होने वाला है हिमाले के तरफ सलेगे मांसुन राजस्तान की और बढ़ने के संकेत मिले हैं जिसके सलते मोसम विबाग आईमडी ने परदेश में 25 और 27 तारिक तक फिर से बारिस होने के आसार दिये हैं जिससे फिर मोसम का मिजाज बदल सकता है मोसम विबाग ने आगामी 2-3 दिन के लिए परदेश के कई जिलों में मद्यम से भारी भारिस की संभावना जताई हैं साथ ही इस दोरां 30-40 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं भी सलत सकती हैं आपको बता दें कि विबाग मोसम विबाग ने जो अजमेर, भीलवाडा, कोटा, वारा, डूंगरपूर, जालावाड, बासवाडा आदी में बारी बारिस का अलर्ट जरी क्या हैं इसी के साथ ही आईमडी के अनुसार जालकन, बियार और पच्छी मंगाल में भी तेज गर बंद कर दिया गया है, क्योंकि अब जो मानसुनी बारिस का दोर है, वो धीमा पड़ गया है, बागी खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहें